बीमारियाँ सदैव से मानव के लिए चुनौतियाँ बनती रही हैं। ऐसे में कुछ बीमारियों ने मानव समाज के समक्ष संकट भी पैदा किया है। ऐसे ही एक बीमारी है एड्स, जो कि मानव की प्राकृतिक प्रतिरोधी क्षमता को कमजोर करता है। HIV शरीर की रोग प्रतिरोधी क्षमता पर आक्रमण करता है, जिसका काम शरीर को संक्रामक बीमारियों जो कि जीवाणु और विषाणु से होती है से बचाना होता है। हर वर्ष 1 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय एड्स दिवस मनाया जाता है ताकि इस बीमारी के प्रति जागरूकता का प्रसार किया जा सके। एड्स एक ऐसी बीमारी है जिसके बारे में आज भी लोगों को पूरी जानकारी नहीं है, इसलिए आज हम अंतर्राष्ट्रीय एड्स दिवस के दिन आप सबके लिए एक ऐसा कार्यक्रम लाए हैं जहां आप एड्स के बारे में और विस्तार से जान पाएंगे। डॉक्टर विनोद रायना, HIV विशेषज्ञ। नमस्कार doctor Raina, welcome to our show.
नमस्कार।
जैसा हम सभी जानते हैं कि आज वर्ल्ड एड्स डे है, यानी अंतर्राष्ट्रीय एड्स दिवस है। मैं इस बातचीत की शुरुआत डॉक्टर सबसे पहले इसी सवाल से करूंगी कि एड्स का मतलब क्या होता है, ये किस प्रकार की बीमारी है। जैसे आज मैंने अपने दर्शकों को भी बताया कि इससे बहुत सारे अंधविश्वास आज भी जुड़े हैं, क्योंकि जानकारी हर इंसान। मैं डॉक्टर रैना आपके पास आऊंगी क्योंकि आप पिछले 20 वर्षों से खुद ही एक HIV विशेषज्ञ हैं जो इस लाइन के अंदर प्रैक्टिस कर रहे हैं। I am sure आप बहुत सारे ऐसे, अ, HIV के पेशेंट्स के साथ दिन रात डील करते हैं। एड्स बीमारी होती क्या है और ये किस तरह से वायरस से फैल सकती है? मैं चाहूंगी आप थोड़ी सी इस बात पे आप और आगे रोशनी डालें कि जब हम वायरस की बात करते हैं तो एड्स आखिर किस प्रकार से फैलता है, वो कौन-कौन सी स्पेसिफिक चीजें हैं जिसके द्वारा किसी इंसान को ये बीमारी हो सकती है।
देखिए, जब तक एक पेशेंट डायरेक्ट टच में दूसरे पेशेंट के नहीं आता है, फॉर एग्जांपल अगर एक पेशेंट को HIV है, जब तक दूसरा पेशेंट जिसको HIV नहीं है वो डायरेक्ट टच में पेशेंट के साथ नहीं आता है, तब तक HIV नहीं हो सकती। अब एग्जांपल मैं देता हूँ, फॉर एग्जांपल अगर आप सेक्स करते हैं तो सेक्स करते वक्त फॉर एग्जांपल अगर एक पेशेंट को HIV है और दूसरे पेशेंट को डायरेक्ट टच होता है कि बाई चांस अगर वो सेक्स करा, कॉन्डम ब्रेक हो गया, तो वो ये डायरेक्ट टच माना जाएगा। और अगर आप मान के चले कि कोई प्रोसीजर ऐसे करते हैं कि आप कोई ऑपरेशन करते हैं जहां पर आपको कोई ऐसा प्रिक लग सकता है गलती से, तो उसमें भी HIV हो सकता है। या कभी-कभार ऐसे भी होता है कि आप कभी दांतों का इलाज करने जाते हैं, आप किसी डॉक्टर के पास जाते हैं जहां पर उन्होंने स्टरलाइज्ड जो इक्विपमेंट्स है वो यूज़ नहीं किए, तो वहां पर भी HIV होने के चांस होते हैं।
आजकल मैक्सिमम देखा गया कि जो HIV होती है वो अनप्रोटेक्टेड सेक्स की वजह से होती है, और दूसरा जो आप जब पेशेंट किसी क्वैक क्वैक के पास जाता है कि जहां पर स्टेरिलाइजेशन प्रॉपर नहीं रखी जाती है। फॉर एग्जांपल अगर आप किसी ऐसे डॉक्टर के पास जाते हैं जिसको ज्ञान नहीं है, जिसको पता नहीं है कि इंस्ट्रूमेंट्स को कैसे स्टरलाइज करना, उनको कैसे यूज़ करना है, क्योंकि बहुत बार ऐसा देखा गया है कि जहां पर हमको डिस्पोजेबल इंस्ट्रूमेंट्स यूज़ करने होते हैं वहां पर वो नहीं करते हैं और उनको रीयूज़ करते हैं, तो रीयूज़ करने से भी HIV होने का खतरा रहता है। लेकिन ये परसेंटेज बहुत कम है। जो मैक्सिमम जो HIV फैलती है वो शारीरिक संबंध से संबंध की वजह से ही होता है। अगर आप सेक्सुअल इंटरकोर्स करते हैं तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा HIV फैलने का ज़्यादा उसमें खतरा रहता है। लेकिन एक और बहुत बड़ी बात, अगर कोई समलैंगिक आपस में सेक्स करता है, होमोसेक्सुअल सेक्स करते हैं, तो वहाँ पर जो HIV प्रिवेलेंस है फैलने का वो 17 टाइम्स मोर है। अगर 100 कपल्स अनप्रोटेक्टेड सेक्स करते हैं तो उसमें से अगर 5 को HIV होती है तो अगर वही 100 होमोसेक्सुअल कपल सेक्स करेंगे तो उनमें 85 को HIV होगी।
बट ऐसा क्यों?
होमोसेक्सुअल्स में बेसिकली जो हाइजीन लेवल है बहुत कम होता है, क्योंकि वो ज़्यादा हाइजीन की तरफ ध्यान नहीं देते हैं और एनल सेक्स में बहुत ज़्यादा चांस है HIV फैलने का, तो वहाँ पर ज़्यादा इन्फेक्शंस होते हैं। और ये ज़रूरी नहीं है, देखिए क्या है कि बहुत सारे इन्फेक्शंस होते हैं जब आप अनप्रोटेक्टेड सेक्स करते हैं, जैसे गोनोरिया है, सिफिलिस है, ट्रैकोमोनास है, क्लेमीडिया है, हर्पिस है। तो ये बहुत सारी बीमारियां जब मान के चलो बॉडी में चली जाती हैं तो वो इम्यून सिस्टम को कमज़ोर करती हैं। हमारी बॉडी में कुछ सेल्स होते हैं जिनको हम सी डी फोर सेल्स कहते हैं, they are the protective cells. तो सी डी फोर का जो लेवल है वो 500 से ऊपर होना चाहिए। मान के चलेगा अगर हम नॉर्मल एक पेशेंट को सी डी फोर सेल्स का काउंट करेंगे तो वो 500, 600, 700 होना चाहिए। लेकिन अगर वो 500 से नीचे है तो that means उसका जो इम्यून सिस्टम वो कंप्रोमाइज्ड है। जब भी किसी पेशेंट को HIV होती है, अगर उसका जो सी डी फोर सेल है वो 500 के आसपास है तो वो ठीक हालत में है, लेकिन अगर उसका जो सी डी फोर सेल है वो 200 से नीचे चला गया तो फिर उसको एड्स की बीमारी होती है, जिसको हम एक्वायर्ड इम्यूनिटी डिफिशिएंसी सिंड्रोम कहते हैं। एक्वायर्ड इम्यूनिटी डिफिशिएंसी सिंड्रोम का क्या मतलब है कि जहां पर आपको सेकेंडरी डिजीजेस अटैक करेंगे। बहुत सारे ऐसे बीमारियां होती हैं जो आपको फिर हो जाती हैं। मान के चले अगर HIV पेशेंट है जिसको HIV है, उसका सी डी फोर दो सौ से नीचे है, अगर बाई चांस उसने कहीं पे खाना खा लिया तो वहां पर टाइफाइड होने का खतरा रहता है, क्योंकि या किसी हॉस्पिटल में जाता तो वहां पर उसको इन्फेक्शन होने के चांस रहते हैं। क्योंकि जितना सी डी फोर काउंट कम होगा उतना खतरा ज्यादा है।
सो बेसिकली अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं बॉडी की जो क्षमता है टू फाइट वायरसेस वो टोटली खत्म हो जाती है, बहुत कम हो जाती है, जिसकी वजह से सेकेंडरी इन्फेक्शंस होने के चांसेस बहुत बढ़ जाते हैं और उसकी फाइटिंग एबिलिटी भी वहां पे खत्म हो जाती है। कि अब ऐसा है कि मेडिकली इतना ज़्यादा अब हम एडवांस हो चुके हैं कि वायरस को कम्प्लीटली सप्रेस किया जा सकता है कि एक इंसान को लंबी उम्र या एक अच्छी खासी उम्र की आयु प्रदान हो सके। तो उस एंगल से मैं आपसे ये पूछूंगी कि क्या इस बीमारी का अब कोई इलाज है कि इलाज नहीं है, it's just we are looking at getting the person एक अच्छी डिसेंट लंबी लाइफ।
देखिए मैडम, बहुत सारी ऐसी बीमारियां जिनका बिल्कुल इलाज नहीं है। डायबिटीज़ हो गया, हाइपरटेंशन हो गया, और भी बहुत सारी ऐसी बीमारियां जिनको, जिनका बिल्कुल इलाज नहीं, आपको लाइफ टाइम दवाई खानी पड़ती है। Same is with HIV. अगर आपको डिटेक्ट हुई HIV, सबसे पहले आपको HIV स्पेशलिस्ट के पास जाना है, वहाँ पर जांच करानी है और आप दवाई स्टार्ट करो। अगर आप दवाई बड़ी अच्छी तरह से खाएंगे और बढ़िया तरीके से आप प्रोटीन्स इनटेक को बढ़ाएंगे और हाइजीन लेवल पे रहेंगे, कुछ नहीं होता। इतनी सिंपल लाइफ हो गई है। पहले बहुत कॉम्प्लिकेशंस थी, हमारे पास दवाइयाँ नहीं थी, अब हमारे पास इतनी दवाइयाँ हैं कि हम बिल्कुल नॉर्मल लाइफ जी सकता है HIV पेशेंट। और ये अब टाबू नहीं है। अब बहुत सारे जो यंगस्टर्स हैं, जैसे वो जब वो शादी करते हैं तो शादी से पहले अपना स्टेटस जानने के लिए आते हैं, और बहुत सारे ऐसे पेशेंट्स आते हैं कि जो जैसे मान के चलो किसी ने कहीं पे ब्लड दे दिया तो वहां पर उनको कॉल आता है कि आपका HIV पॉजिटिव आ गया। देखिए, मैं एक चीज़ ऐड करना चाहता हूँ, आपको कोई प्रिक लग गया, अगर आप नर्स हैं, कोई मेडिकल स्टाफ है, अगर आप तुरंत उसी वक्त किसी HIV स्पेशलिस्ट के पास जाते हैं और उनको आप बोलते हैं कि साहब मेरे से ये प्रॉब्लम हो गई है, तो आपको एक दवाई स्टार्ट की जाएगी, उसको कहते हैं पेप, पोस्ट एक्सपोजर प्रोफिलैक्सिस। अगर वो दवा आप 72 आवर्स में खाते हैं, मींस पोस्ट एक्सपोजर 72 आवर्स, कि अगर मान के चलो आज हमारा प्रिक लगा तो 72 घंटे तक अगर हमने वो दवाई स्टार्ट की तो मैडम तकरीबन 90 से 95% पेशेंट्स को HIV नहीं होगी।
वाह। लेकिन ये अभी भी भारत के अंदर ये प्रैक्टिस या ये ये थिंक या जो आप कह रहे हैं पेप की, कि पोस्ट एक्सपोजर आप एक मेडिसिन लें, ये अभी भी कंपलसरी या मैंडेटरी नहीं है ना इंडिया के अंदर इन मेडिसिन?
तो देखिए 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 एआरटी सेंटर्स में खाली हेल्थ वर्कर्स को दी जाती है, हाँ। लेकिन हम चाहते हैं कि हर एक डॉक्टर इसका यूज करे, क्योंकि इस पे एजुकेशन होना चाहिए, मेडिकल एजुकेशन होना चाहिए, डॉक्टर्स को एजुकेट किया जाए, मेडिकल स्टाफ को एजुकेट किया जाए। तो ये चीज़ें आप रोक सकते हो, इस चीज़ को आप रोक सकते हो। या बहुत सारे जो हेल्थ वर्कर है जो हमारे लैब्स में काम करते हैं, उनको गलती से टच लग जाता है या ब्लड को कंटेमिनेट हो जाता है, या है जो हमारे जो, जो मेडिकल वेस्ट के साथ काम करते हैं, स्वीपर्स हो गए, जो हमारे वार्ड बॉयज होते हैं, उनको कितने प्रिक्स लगते हैं।
जी।
तो वो भी अगर तुरंत जो ही प्रिक लग, प्रिक लग गया तो वो अगर तुरंत डॉक्टर के पास जाते हैं, वहाँ पर आप दवाई स्टार्ट कर सकते हैं, और अगर आपने दवाई ले ली थर्टी डेज के लिए आपको HIV होगी नहीं।
और डॉक्टर विनोद, मैं आपके पास आऊँगी क्लोजिंग रिमार्क्स के लिए आज के हमारे इस कार्यक्रम में। एक ही चीज़ आपसे सबसे पहले पूछूँगी और इम्पोर्टेंट जो है कि विज्ञान ने आज इस क्षेत्र में कितनी प्रगति कर ली है, और उसके साथ एक और एंगल जो मैं चाहती हूँ आप कवर करें वो ये है कि फैमिली एनवायरनमेंट और एडुकेशन, शिक्षा कितना अहम रोल निभाती है इस तरह के वायरस से और एक इंसान को इस तरह के वायरस को अपने अंदर लाने से बचाने के लिए।
मैडम, बीस साल पहले मैंने प्रैक्टिस स्टार्ट की थी, तो तब बहुत मुश्किल था, बहुत कठिनाई थी, बहुत पेशेंट्स की डेथ्स होती थी, बहुत मुश्किल था।
जी।
लेकिन अब बहुत आसान हो गया है, प्रोलोंगेशन ऑफ लाइफ बहुत हो गया है, आप पेशेंट को बहुत देर तक जिंदा रख सकते हैं और अच्छी हेल्थ में रख सकते हैं अगर वो प्रॉपरली दवाई खाता है। क्योंकि ये ज़रूरी है, हमने ये डिसाइड करना है कि कौन सी दवाइयाँ उसको देनी है। अब बिल्कुल एक टैबलेट आती है, आपने वो रात को खानी होती है और आप वो खा के आप अपनी लाइफ आराम से बिता सकते हैं। बढ़िया डाइट लेना आपने, आपने हाई प्रोटीन डाइट लेना है, प्रोटीन का बहुत अच्छा यूज़ करना पड़ेगा। अगर आप नॉन वेज खाते हैं तो नॉन वेज खा सकते हैं, अगर आप वेजिटेरियन हैं तो आप वेज प्रोटीन्स ले सकते हैं, जैसे सोया है, पनीर है। नॉन वेज में आप अंडा ले सकते हैं, बहुत अच्छा प्रोटीन होता है, सस्ता प्रोटीन है। और आपने ये ध्यान रखना है कि आपने बाहर की चीज़ें को नहीं खाना है, अनहाइजीनिक चीज़ों को नहीं खाना है। अगर आप ये चीज़ें करते हैं और अपने लाइफस्टाइल को इम्प्रूव करना, अगर आप एक घंटा वॉक करते हैं, दस से पंद्रह बादाम डेली खाते हैं, एक से दो अखरोट रोज़ाना खाते हैं, यस, हाँ, प्रोटीन की ज़्यादा ज़रूरत है आपको, और आपको फैटी थ्री ओमेगा एसिड भी चाहिए।
10 से 15 बादाम। जी।
आपको ऐसी चीज़ें चाहिए जो आपको, जो बाकी सेकेंडरी इन्फेक्शन हो उसको रोके, क्योंकि आप, हाँ, आपने, आपका जो सी डी फोर काउंट है वो पाँच सौ से ऊपर रहना चाहिए।
बेसिकली कॉड लिवर ऑयल कैप्सूल्स जो होते हैं, they work very well. Yes
अगर आपका सी डी फोर काउंट पाँच सौ से ऊपर रहता है, आपको कोई बीमारी तंग नहीं करेगी और आपकी लाइफ बहुत अच्छे से कटेगी।
जी।
और दूसरी चीज़ मैं ये चाहता हूँ कि जितने भी हमारे पेरेंट्स हैं जो हमारे ये प्रोग्राम देख रहे हैं, उनको बहुत ज़रूरी है कि अपने बच्चों को एजुकेट करें।
हाँ।
और स्कूल एजुकेशन में भी ये बिल्कुल हमारा सब्जेक्ट होना चाहिए कि आप एड्स को कैसे रोक सकते हैं, आप कॉन्डम को कैसे यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि हमको कॉन्डम यूज़ करने का अगर हम सिखाएँगे लोगों को कि कैसे यूज़ करें तो उससे हमारी बहुत सारी चीज़ें सॉल्व हो जाएँगे। हमारा जो पॉपुलेशन का जो हमारे जो ओवरबर्डन पॉपुलेशन है वो कंट्रोल हो जाएगी। और जो सबसे इंपॉर्टेंट सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीजेज, उसमें इतनी हमारे हमारे देश में बहुत ज़्यादा सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज है, क्योंकि हमारे पास डायग्नोसिस की बहुत कमी है, हम लोग टेस्ट ही नहीं कराते क्योंकि सालों साल टेस्ट नहीं होता।
Correct, correct, करेक्ट, ट्रू.
तो इसलिए ये ज़रूरी है कि हम एजुकेट करें अपने आप को, फिर अपने बच्चों को ज़रूर करें। और गवर्नमेंट से ये इल्तिजा है कि वो पेप को एक बिल्कुल एक हाँ कंपलसरी बनाए, मैंडेटरी करें, ये बहुत ज़रूरी है।
Necessary, compulsory, mandatory कर दें। हाँ।
क्योंकि पेप अगर आपके सिस्टम में, रिजीम में आता है, तो उससे क्या होगा कि जो HIV होने वाले पेशेंट्स हैं, जो टाइम पे क्लिनिक पे पहुंचता है या डॉक्टर के पास पहुंचता है, तो कम से कम HIV होने से बच
प्रिवेंट कर सकते हैं। वेल डॉक्टर्स, बहुत बहुत शुक्रिया। This has truly been a very informative और बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव कॉन्वर्सेशन, जैसे आज मैंने कहा। उम्मीद करती हूँ कि हमारे दर्शकों को भी आज इससे लाभ मिलेगा। Thank you doctor Raina.
नमस्कार, thank you.